पंक बिखे बसता रस में रस उरद को निसच सरशेरों ग्रीव लो नीर में धीर धरे इक पैर खरो फिर है रव हेरों आतप सीत सहे बरखा तप साधत या भिदी कुरूर घनेरों श्री हर राय के पाए समानता पाए नकंज उपाए बतेरों धन गुरू हर राय सावजी महराज धन गुरू हर गुविन सावजी महराज दे पोत्रेशन आप दा अवतार माग सुधी तेरां सम्मत सोलां सो सतांसी जनमस्तान शीश मेल कीरतपुर जिल्ला रोपर्ट और आप दे पिताजी दाना शिरी बाबा गुरुदिताजी और माता निहाल कोर जी सी आप बड़े सील सुभाद है गुरू हर गुविन सावजी महराज जो युद लड़ दे रहे उस दे बकैद आप सेना दी कमान भी कर दे रहे सुर बीरता आप दे रौम रौम भी सी पर आपने कोई युद नहीं लड़े है जगत नुए दसे है कि युद लड़ना सड़ा मकसद नहीं युद सिर्फ बचाव लई है इज़त बचानी देश बचाना संस्कृती बचानी एगलवकरी है कि सारी दुनियां दे मुलका ने लेकन घजब दी गल है अज तक ते हमले ही होंदे रहने बचाव नहीं सही मैंने आदिच बचाव लई तोर तरीका अपनाया धन गुरू हर राय साब जी महराज ने बाईस सो अस्वार आप देनाल हर वक्त रहें देशन लेकन आपने भुलके वी किदरे युद नहीं की था साथा नाल शुरूतों ही गुरू घर दी नहीं बढ़ी बाबर ने गुरू नानिक नो जेल दिच पा देता और जहांगीर ने गुरू अरजन देव जी महराज नो शहिद कर देता शाज अहां भी खार खांदा सी क्योंके जो युद गुरू हर गुविन साब जी महराज नाल लड़े गए ओ शाज आँदी पेजे हुए सूबेदार सी और उस देई कारें देई उसे देई बन देई सी ओ भी क्रीबन क्रीबन अंदरों चड़े हो जाई सी लेकिन एक दफ़ा ऐसा होया कि शाज आँदा लड़का दारा जद बहुत बिमार पे या हकीमा ने तज्वीज की थी हरना दी और खास तरांदियां लोंगा ओ सिरफ आप जी देही तोशे खाने सन उस वगत रहम दिल कौमलता दे मालक धनगुर हर राइस साब जी महराज ने ये वस्तुमा ये हरना ये विशेश लोंगा आपने देदितियां हकीमा ने दवाई बणाई और दारा राजी हो गया इत्थों पता चल दाए कि अंद्रों दुश्मनी नहीं सी सता नाल सता धारिया नाल सता भी कुरीती नाल नफरत है क्योंके कुरीती नो अगर दूर ना कीता जाए तो राजनीत कुरीती धर्म नो ब्रश्ट कर दें दिए समाज नो ब्रश्ट कर दें दिए और इसे तरीके नाल मुलक नो खेरू-खेरू कर दें दिए धन गुरू हर राय साब जी महराज ने थाँ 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 ते विचर के भर्मन करके आपने एही संदेश उपदेश देता कि अंदर सवर रखना है और जो कुछ भी कोल है विशेश उस दी परदर्शनी नहीं करने नुमाईश नहीं करने अक्सर ऐसा होंदा है कि मुनुख जो कुछ नहीं है वो अपने आपनों प्रगट करदा है और जो कुछ है उसते पढ़दे पांदा है सद्गुर ने कहा जो तू नहीं है वो तू प्रगट ना कर और जो कुछ तू है इसते पढ़दा भी ना पा क्यों हो पढ़देया पांदेया पांदेया तेरी शक्ती तेरा समा जाया हो जगा और इस तरीके नाल प्रभूदी निगाज तू पखंडी होएंगा इश्वर्दी द्रिष्टिच तू पखंडी होएंगा पखंडी ना बन और जो तु नहीं है उप प्रगट भी ना कर हंकारी भी ना बन पखंडी भी ना बन इस सद्गुर्दा मूल उपदेश सी एक दिन आपदे चर्णा दिच सिखाने बेंति कीती पाथशा पाठ करें हम नित गुर मानी अर्थ परमारत की छूना जानी जो मारग गुर शबद बता है सो हमते नहीं जात कमा है सहे असी अर्थ बोटते जान दे नहीं शेह गुर्वानी पड़ी जान दे आ पड़ी जान दे आ इदे नाल सानुकी लाब होवेगा ताँ आप उस वकद चुप रहे गए प्रशन करता ने इस सोच लेया शैद सद्गुर्व जवाब नहीं देना चांदे या जवाब है ही नहीं प्रशन करता भी सद्गुर्व दे नाल चल पे बाहर सेर करनो नाल होर सिंग ने रस्ते देच एक ऐसी डोली मिटी दी टुटी होई सी कड़ी जिस देच घ्यो रखे आगया सी और वो थिंदी सी और उसनों टुटे हाँ गालबन कई दिन हो गया सन सद्गुर्व ने वो ठीकरियां देखियां जो थिंदीयां सन प्रशन करता नो कें लगए रही चिकंता ठीकरई माही तिव्च गुण रहें बानी मन माही जिमें किसे वकत घ्यो रखे आगये तावी चिकमाई इस ठीकरी नाल लगी होई है पावे घ्यो गड़ देता गये पावे घ्यो नहीं है ऐसे खो भावे अर्थ नहीं जान दे पर इतना भी ख्याल होए के गुरुबानी पढ़ रहे हैं प्रमातमा दी सौगात प्रमातमा दा अलहां उदे बचन पढ़ रहे हैं तो इतना भी जिड़ा ख्याल अंदर बनेगा एवी हिर्दे नो कॉमल करेगा एवी हिर्दे नो थिंदा करेगा एवी जो है गुरुबानी दा अपना असर ते परताप छोड़ेगा आप दे दो सहवजादे सन बाबा राम रह ते धन गुरु हर कृशन जी महराज जित्थे धन गुरु हर कृशन जी महराज बालक होंदे आवयावी संजमी सुशील दूर दृशन उत्थे राम रायवी तरा तरा दी कलाद चने पुन सी बादशा ने सत्गुरानू दिल्ली जद सदेया ता आपने स्याना समझ के सूजवान ते दूर द्रश समझ के बाबे राम रायनू भेजेया बादशा करामाता वेखना चांदा सी शा जहां दी बिमारी तबाद औरंगजेव गद्दी ते बिरवाजमान हो चुके आसे और इसे रई सद्दा गुरु हर राय साब जी महराज नू आया राम रायनू औरंगजेव ने आखिया कुछ करामाता दिखा गुरुनानिक दे घर दिया करामाता की ने बड़ी सुनिये गल गुरुनानिक दी बहुत बड़ी महमा सुनिये गुरु अर्जन देव जी दी तो कुछ करामाता दसो के देने शाही रोग दाव दे अधीन बाबारामराय हो गये और इनाने नाम सिमर के बंदगी करके ते सदगुर्दी हजूरी दिख रहके जो शक्तिया प्रापत की थिया सन करामाता दे रूप पच दिखानिया शुरू की थिया इतिहासकार लिखदे ने आपने बहत्तर करामाता दिखाई या और अगजेव दे मन थे बहुत वड़ा प्रभाव पया और उने सवा देच बकैदा बैठन ली एक कुरसी वी दिती लेकन मन देच एक एर्खा रखदा सी कि ए शक्तिया किदरे मेरी राज सता लई खत्रा ना हो जान ए शक्तिया किदरे गुरु अरजन देव जी महराईदा बदला ना लेन क्योंके गुरु अरजन देव जी महराईदा बदला ना लेन क्योंके गुरु अरजन देव जी महराईदा नो शहीद कीता गया ते गुरु हर गुरंज साब जी महराज नो जेल दिच पाया गया ए इरखा भी रखदा सी एक दिन औरंग जेब ने बाबे रामरा नो आखिया कि गुरु गुरंज साब जी महराज दिच कुछ तोहीन आमीज अलफाज ने जैसे के मिट्टी मुसल्मान की पेड़े पई कुमेहार एकदम राजनी तक रोब दे थले आके भैभीत होके रामरा ने कह देता बादशा सलामत मिट्टी मुसल्मान की नहीं है मिट्टी बेई मान की पेड़े पई कुमेहार ये बोल जड़ धन गुरू हर राय साब तक पहुँचे है ता आपने मू लान तो इनकार कर देता ते सिक संगता नू वी हुकम नामे पेज देते राम राय नू कोई मू ना लावे इसने गुर्णानिक दिबानी नू बदले है उदी रूप रेखा नू बदले है उदी अर्थ भाव नू बदले है और ए राजनीती दे रूब थले आगया है ओ फकीर नहीं जो राजनीत तक रूब दे थले आगया है फकीर ते ओ है जे दे जेर असर राजनीती चले फकीरों नहीं जो राजनीती दे जेहर असर हो जाए यह ठीक है कि सता अपने आप देश बड़ी परबल शक्ती है पर उस विछ धर्म ना होए धर्म तो मुराद प्यार ना होए सचाई ना होए निर्वैरता ना होए इनसाफ ना होए दया ना होए कोमलता ना होए तो राजनीती ठोस पत्थर बन जांदी और ठोस पत्थर लोगां दे सिर तोड़ दिये लोगां दा खचुमर कर दिये और ऐसा अज तक समू संसार दे चोंदा रहे है गुरु हर राइस साब जी महराज ने आखिर एक गद्धी धन गुरु हर क्रिशन जी महराज नो बक्षिश की थी जिना दी आयो सिर्फ पंच साल दी सी रामराय नो चिड़ होनी कुदरती सी पिता दे इस फैसले पाँ बहुत ओखे होए बहुत ओखे होए भी ये मेरे नाल अन्याय होए ए मेरे नाल द्रो होया है और बक्षिश दा गुरु होन दा दावा की था पहले अरजी दिती आउरंग जेब नो के गुरु गद्धी मैंनो दिलाई जावे और कौन दसे रामराय नो गुरु गद्धी ते प्रभूदी तरफों मिले ओही गद्धी हों दिये ते जिस गद्धी नो राजा दिलावे एक बादशा दिलावे ओगद्धी धर्म दी गद्धी नहीं होएगी ओह सचदा सिंगासर नहीं होएगा लेकन अरजी दिती पहले ते औरंग जेब टालमटोल कर गया ते फिर उसने गुरू शक्ती नो और गुर्गद्धी नो नेस्तो नाबूत कर लई राम राय नो तकवियत देनी शुरू की थी उसने बहुत बड़ियां जगीरां राम राय नू देतीयां ताके शक्ती शाली बने और एक भिरा पिरालाई तो खी बने और इस तरह गुर्गदी नश्ट होए गुरु हर राय साब जी महराज दा सिख संगतां दा बहुत बड़ा असर होया पजाब दियां से एक संगता ने राम राय तो मोड लेया लेकिन फिर भी बचियां कुछियां करामातां दे आसरे थे ये भोली भाले जनतानों लोकानों अपने काबू देच करदा रेया और इस तरी के दिनाल अपने गुरु होन दा परचार भी करदा रेया साहिब श्रीगुरु अराय सावजी माराय संगतानों सुचेत कर दे रहा है सावधान कर दे रहा है गुर्वानी इनल जोड दे रहा है और गुर्वानी दा परचार कर दे रहा है अखीर नू कत्तक वद्धी 9 सम्त 1798 नू आप कीरत पुर सावदिच जोती जोत समाग है जित्थे आपजी दा अंतम संसकार होया गुर्दवारा पातालपुरी मौजूद है सिख रवयाद दुमताबक तमाम सिख जगद फुल अस्तिया पातालपुरी रिच प्रवाकीतिया जानियन ए अस्थान गुरु अर्राइस साब जी महराइदा अंतम अस्थान है